Everyone, welcome to my channel. Friends, आपने बैंगन तो बहुत बार बनाए होंगे और खाए भी होंगे, बट आज जो हम छोटे बैंगन की ये सब्ज़ी बना रहे हैं वो ना तो हम स्टफ़ करके बनाएंगे, बट टेस्ट उसका वही आएगा जो हम bharwa baingan बनाते हैं। तो उसके लिए बैंगन को मैंने बीच में से चीरा लगा दिए, दो कट लगा दिए, पहले वॉश करके रख लिए और फिर पानी में डाल दिए। अब यहाँ पे उसका एक मसाला रेडी करेंगे जो स्टफिंग में यूजुअली हम लोग यूज़ करते हैं, वो दूसरे सब्जी में भी आप यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे मूंगफली ले ली है, रोस्टेड चना दाल जो होती है वो ले ली है, लाल सूखी मिर्च चार पाँच ले ली है, सौंफ ले ली, जीरा ले लिया और यहाँ पे लहसुन की पाँच छः कलियाँ ले ली। सारी चीज़ों को अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। देखिए धीमी आंच पर रोस्ट करना है बिल्कुल। और यहाँ पे जब पूरा 80% जितना रोस्ट हो जाए तो हम यहाँ पे कसूरी मेथी भी डालेंगे और उसको भी थोड़ा रोस्ट करेंगे। गैस की फ्लेम ऑफ करके फिर हम उसमें डालेंगे कोकोनट पाउडर करीबन एक बड़ा चम्मच। ध्यान रखें गैस की फ्लेम ऑफ करके ही डालना, वरना कोकोनट का पाउडर जल्दी जल जाता है। अब सारा मसाला ठंडा हो गया तो उसको हम उसको पीस लेंगे, बट उसमें थोड़ी चीज़ें और डालेंगे। यहाँ पे दो हरी मिर्च और कुछ अदरक के टुकड़े और टमाटर डाल के इस मसाले को हम पीस लेंगे। तो मसाला अच्छे से पीस चुका है। तो यहाँ पे ऑयल ले लिया है एक बड़ा चम्मच जितना, और ये जो Brinjal हमने धो के फिर मैंने उसको ड्राई होने के लिए रख दिया था छलनी में, उसको हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे। ये टोटली ऑप्शनल है, आप वैसे भी बना सकते हो बिना फ्राई किए, बट इससे टेस्ट थोड़ा अच्छा आता है और 40 टू 50% जितना कुक हो जाता है, तो जल्दी इसकी प्रोसेस हो जाती है। तो यहाँ पे बैंगन को मैंने फ्राई कर लिया है और यहाँ वही पैन में वही ऑयल में यहाँ पे चॉप की हुई अनियन डाल दिए। अनियन का थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए तो उसमें थोड़ी सी हींग डाल दिए और अब डाल देंगे जो मसाला हमने पीस के रखा था। देखिए मैंने बोला था ना ये मसाला दूसरी सब्जी में भी यूज़ कर सकते हैं, तो मैंने इसीलिए थोड़ा ज़्यादा बनाया था, तो आधा मसाला मैं रख दूँगी और कोई सब्जी बनाने के लिए। तो मसाले को अच्छे से रोस्ट कर लेना है। उसके साथ साथ हम जो रोजिंदा मसाले होते हैं, रेड चिली पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और नमक, वो सारी चीज़ें भी डाल देंगे और उसको भी इस मसाले के साथ अच्छे से भून लेंगे। ज़रूरत पड़ेगी तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर भी इसको भूनेंगे। पहले ड्राई ही भूनेंगे, फिर थोड़ा पानी ऐड करेंगे। इसकी बहुत अच्छी ग्रेवी बन के रेडी होती है और आपको भरने की झंझट नहीं होते हुए भी वही टेस्ट आता है bharwa baingan वाला। तो इस मेथड से आप ज़रूर ट्राई करें। क्विकली ये bharwa baingan जैसा टेस्ट देता है ये सब्ज़ी। खाली बैंगन ही नहीं, यही मसाला आप भरवा टिंडे, भरवा भिंडे वगैरह में भी यूज़ कर सकते हो, परवल में भी।
तो यहाँ पे पानी जितना चाहिए ग्रेवी में मैंने डाल दिया है। अब फिर से थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल रही हूँ, ग्रेवी में इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो मसालों को अच्छे से भूनना है, ऑयल सेपरेट ना हुए तब तक। फिर हमें जितनी ग्रेवी चाहिए उसके हिसाब से पानी डालेंगे। पहले हम इसमें अभी बैंगन ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे कसूरी मेथी सेकेंड टाइम आपके लिए ऑप्शनल है, अगर आप पसंद करते हो तो डाल सकते हो, मैंने डाली थी। अब यहाँ पे मसालों को अच्छे से कोट कर देंगे बैंगन के ऊपर। अब जितनी हमें ग्रेवी रखनी है उस हिसाब से थोड़ा सा पानी और इसको थोड़ा सा कुक करने में भी चाहिए। ऑलरेडी 40-50 परसेंट हम कुक कर चुके हैं, तो इसको कवर करके पाँच से छः मिनट रखेंगे और बैंगन हमारे रेडी है। देखिए कितने अमेजिंग लग रहे हैं और बहुत ही टेस्टी ग्रेवी बनी है। ऊपर से धनिया से गार्निश कर लेंगे। तो recipe आपको कैसी लगी? बिल्कुल सिंपल recipe, क्विक recipe बोल सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नई recipe.